सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से देख रहे सभी लोगों को प्रणाम नमस्कार करता हूं। आज जो बिहार का स्थिति है, बल्कि देश का स्थिति कहे तो बहुत बुरा है। आज युवा पढ़ लिख कर बेरोज़गार है, रोज़गार की कोई संभावना नहीं है, ना कहीं नौकरी है ना चाकरी है। पढ़ा लिखा युवा आज आठ दस हज़ार रुपये महीने का अगर कहीं कोई काम खोजता है तो उसे नहीं मिल रहा है। ये दुर्भाग्य है। सरकार को चाहिए, एक जिम्मेवार सरकार की ये जिम्मेवारी बनती है कि देश में आम जनमानस का जीवन यापन, दाल रोटी कैसे चलेगा, इसका खास ख्याल होना चाहिए, ताकि हमारे पढ़े लिखे युवा जो आज बेरोज़गार हैं उन लोगों को सरकारी नौकरी मुहैया हो सके, ताकि देश का, समाज का, जमात का भला हो सके। आज अगर वर्तमान सरकार से किसी तरह का कोई सवाल किया जाता है तो अतीत में झांकने लगते हैं। मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप में कोई खासियत है, क्वालिटी है, तो आप उसको कहे अतीत में क्या
नीतीश जी।
तो अपने बाप से पूछो, अपने माता से पूछो कि कहीं कोई स्कूल था, कहीं कोई स्कूल बन रहा था, कहीं कोई कॉलेज बना था, जरा पूछ लो। राज करने का मौका मिला, राज करके ग्रहण करते रहे और अंदर चले गए तो पत्नी को बैठा दिया गद्दी पर।
था और क्या होना था उसकी बात मैं नहीं जानता, लेकिन ये बात तो तय है कि अगर आप सरकार में हैं तो आपकी जिम्मेवारी है, जवाबदेही है कि आप आम जनमानस का भला कैसे होगा, इसका आप ख्याल करें। इस पे विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत है। आज एक युवा लड़का जो बत्तीस साल का
नीतीश कुमार जी हमको गाली दे रहे हैं, बोलते हैं कि बाप से पूछो, क्या क्या नहीं बोल रहे, रे तू पे आ गए हैं हमारे नीतीश जी।
साल का है, उसको थकाने में, परेशान करने में, हरास करने में दिल्ली तक के लोग परेशान हैं। जिनका उम्र आज साठ सत्तर साल है वो भी इस युवा के पीछे पड़े हुए हैं। ये दुर्भाग्य है। अगर युवा आगे बढ़ता है तो युवा जोश हमारा ज़रूर तरक्की होगा, हम विकास करेंगे और युवाओं को भी मौका मिलना चाहिए। यह सुनहरा अवसर है। मैं सभी लोगों से, माताओं बहनों से भी अपील करूंगा कि आप लोग तेजस्वी को सपोर्ट करें, लालटेन छाप पर बटन दबाएं और भारी से भारी मतों से विजय विजय बनाएं, ताकि आने वाले समय में ये पता चल सके कि हमारे बिहार के लोग भी जागरूक हो गए हैं और हमें भी अपनी जिम्मेवारी जवाबदेही का एहसास है और हम जानते हैं कि हमारा कहाँ भला होगा, किनके साथ हमें जाना चाहिए, इसकी कोई मशवरा की हमें ज़रूरत नहीं है। आज माननीय मुख्यमंत्री जी अनाप शनाप भाषण दे रहे हैं, बाप दादा की बात करते हैं। आपने कभी ये नहीं कहा कि हमने पंद्रह वर्षों में ये रोज़गार मुहैया करवाया और इतनी सारी नौकरियां हमने दिया, तो इस तरह का कोई बयानबाजी आपका नहीं हो रहा है, स्टेटमेंट नहीं आता है और सिर्फ अनर्गल बयान आप देते हैं। कभी आप कहते हैं कि जिसके चक्कर में तुम पड़े हो वो जेल जाएगा, तुम लोग जेल जाओगे, तो इसकी मैं घोर निंदा करता हूँ। ये शर्मसार करने वाली बात है। एक जिम्मेवार पर्सन जवाबदेह व्यक्ति के मुंह से शोभा नहीं देता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको हमेशा ये बताना चाहिए कि आपने पंद्रह वर्षों में क्या किया है। अगर गुणगान होगा तो आपके किए गए कर्मों का, ना कि पहले किसी ने क्या किया था उससे तुलना करने से। तुलना करने का मतलब है कि आप अपनी कमजोरी को कहीं ना कहीं छुपा रहे हैं और लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। तो भ्रमित होने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि युवा भी जाग गया है, सब लोग समझ रहे हैं, सब लोग जान चुके हैं कि पढ़ा लिखा इंसान को जब आप नौकरी नहीं दे पा रहे हैं तो एक मजदूर का, एक गरीब लाचार विवश किसान का क्या होगा। आज किसान भी जिस परिस्थिति को फेस कर रहा है ये छुपा हुआ नहीं है। आज किसान भी आत्महत्या करने पे मजबूर हो गए हैं। इसकी भी घोर निंदा होनी चाहिए और सरकार को चाहिए कि उसका भी कुछ ना कुछ विकल्प निकाले। सिर्फ आपके कह देने से, जैसे कि प्रधानमंत्री कहते हैं कि सवा लाख करोड़ का पैकेज दिया, ये दिया, वो दिया, फलाना दिया, ढिमका दिया, तो आपके कहने मात्र से कुछ होने वाला नहीं है। धरातल पे दिखना चाहिए, जो दिख नहीं रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस तरह से लोगों का हुजूम, जन सैलाब देखने को मिल रहा है तेजस्वी के साथ, और युवाओं का नारा भी है कि tejraftartejasvisarkar, बिल्कुल तेजस्वी को मौका मिलना चाहिए। एक बात मैं बतला दूं कि जब माननीय लालू प्रसाद यादव जी रेल मंत्री थे तो उन्होंने जो स्टेशन पे मजदूर तबका का लोग रोजमर्रा का जीवन यापन करने के लिए कुली का जीवन यापन कर रहे थे, उनको उन्होंने परमानेंट रेलवे में नौकरी दिया। ये होना चाहिए तरक्की। इसको कहते हैं कि किसी प्राइवेट स्तर से काम करने वाले लोगों को आपने सरकारी बना दिया, और अभी सरकार में हो रहा है कि डिपार्ट ही सरकारी से प्राइवेट हो जा रहा है। ये दुर्भाग्य है, इसकी कड़ी निंदा करता हूँ। सब लोग से आग्रह अपील मैं करूँगा कि आप लोग भी तेजस्वी को सपोर्ट करें, जहाँ भला आपका हो, जहाँ सबका विकास हो, उसके साथ कदम ताल आप करें और उसको आगे बढ़ाएं।
लेकिन वो जो भी कहते रहे, हम तो बड़े हैं, उनका सम्मान है, जो भी वो गाली भी देते तो हमको आशीर्वाद जैसा लगता है, तो हमको तो कुछ नहीं कहना।